क्या आप भी मेरी तरह रोज़ की चाय या coffee की एक ही तरह की recipe पीते पीते बोर हो चुके हो? तो चलो बनाते हैं आज कुछ नया। आज बनाएँगे हम कैरेमल की cold coffee. देखते हैं कैसे बनाते हैं। तो मैंने यहाँ चीनी ले लिया है और मैं इसे कैरेमलाइज़ कर रही हूँ। थोड़ा सा मैंने पानी डाला है। ये कैरेमलाइज़ करने में काफ़ी हेल्प करता है। थोड़ी सी पानी लेनी है, ऐसा नहीं कि हमें बहुत ज़्यादा पानी लेना है। और थोड़ा सा बूंद नींबू का। अब आप पूछोगे कि मैं नींबू क्यों डाल रही हूँ? खैर, इसका आंसर यही है कि इसमें बबल्स या क्रिस्टल्स ना बने शुगर में और ये काफ़ी स्मूथ बने इसलिए, और टेक्सचर इसका ना काफ़ी अलग सा आए, एकदम स्मूदी जैसा। तो इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा नींबू डाला है और मैं इसे अभी थोड़ा सा उबलने दूँगी। देखती हूँ कितने देर तक ये कलर आता है और मैं इसे कैरेमलाइज़ कर रही हूँ। कैरेमलाइज़ हम करते हैं जब तक इसका थोड़ा मतलब कलर ब्राउनिश नहीं आ गया, जैसा आप देख रहे हो अभी। हमें इसे जलाना नहीं है, तो बस ये इसका कलर आ गया। मैंने इसमें थोड़ा बटर डाला है और थोड़ा और इंटरेस्टिंग करने के लिए, और इसमें आप थोड़ा क्रीम भी डाल सकते हो, आपकी मर्ज़ी है। अब मैंने थोड़ा बर्फ़ ले लिया है, उसे मैं मिक्सी में डाल रही हूँ। थोड़ी सी coffee डाली है, आप ज़्यादा भी ले सकते हो, आपका टेस्ट। और मैंने कैरेमलाइज़ की हुई सारी एक चम्मच के करीब मैंने वो कैरेमलाइज़ की हुई शुगर ले ली। उसमें मैंने फिर इलायची डाल दी है और मैंने ठंडा दूध डाला है जो फ्रिज में एकदम ठंडा रखा हुआ था। मैंने उसे निकाला और मैंने उसे डाल दिया है। बस कुछ मिनट की बात है। इसे मैं दो से तीन सेकंड तक मिक्स करूँगी, ब्लेंड करूँगी और फिर ये मेरे ग्लास में। सो आप देख रहे हो कि ये कैसा दिख रहा है और ये काफ़ी फ्रॉथी सा निकला, बहुत ही एकदम जैसे कैफ़े में पीते हैं। और ये आप पीते पीते अपनी बिंज वॉचिंग कर सकते हो, नेटफ्लिक्स देख सकते हो और इन्जॉय कर सकते हो अपना टाइम अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ। मुझे ज़रूर बताना कैसी लगी recipe. Please subscribe my channel. Thank you.